नमस्कार दोस्तों, मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट सचिन स्वागत करता हूं आपका मेरे YouTube channel expert CA Sachin पर। आप लोगों ने अगर CIT Appeal फाइल करी हुई है, चाहे असेसी हो या चार्टर्ड अकाउंटेंट, एडवोकेट या प्रोफेशनल कंसल्टेंट, क्लाइंट के पास एक मेल जा रहा है CIT appeal window enable for communication. पिछली बार जहां एक एक साल में आते थे, इस बार दो दो दिन में आ रहे हैं। अब आपको करना क्या है, उसका मतलब क्या है, और CIT Appeal को लेके कई सारी वीडियो मैं बना चुका हूं, इनकम टैक्स असेसमेंट पे भी 148, 143, कई सारी चीज़ें आप अपनी प्रोफेशनल्स इनकम बढ़ा सकते हैं इन वीडियो को देख के और क्लाइंट को भी लाभ पहुंचा सकते हैं। आज की वीडियो में स्टार्ट करूं कि इसमें करना क्या है, थोड़ा सा बैकग्राउंड दे दूं कि ऐसा क्यों हो रहा है, जल्दी क्यों आ रही है। एक नोटिफिकेशन आई दोस्तों 7 मार्च 2024 को, हजारों अपीलें पेंडिंग पड़ी हैं इस समय, बल्क में ऑर्डर पास हुए हैं क्योंकि फेसलेस असेसमेंट हुआ, आईटीओ ने एडिशन कर दी। पहले हम लोग जाते थे, समझा देते थे, एडिशंस कम होती थी, अब एडिशन ज़्यादा हो गई हैं, अपील भी ज़्यादा हो गई है। डिपार्टमेंट के पास एक एक CIT Appeal के पास 400, 400, 500 अपीलें हैं जो एक साल में ख़त्म करनी है। मीटिंगें हुई हैं, आपको अपीलें ख़त्म करनी जल्दी से जल्दी। कौन सी अपीलें बता रहा हूँ, गाइडलाइन दी सीबीडीटी ने, प्रायोरिटी बेसिस पे डिस्पोजल करो अपील को। कौन कौन सी, जहां पे डिमांड 1 करोड़ से ऊपर हो, यानी कि अगर आपकी भी अपील फाइल हुई हुई है और उसमें 1 करोड़ से ऊपर की डिमांड है तो आपकी हियरिंग बहुत जल्दी आने वाली है, सबमिशन तैयार कर लीजिए। केसेस, हंसना हंसेगा नहीं कोई भी। केसेस वेयर अ वीआईपी और PMO refer is receive for expeditious disposable, यानी कि अगर जल्दी केस कराने के लिए किसी वीआईपी की आई, वीआईपी से मैं बता दूं किससे मतलब हो सकता है, जो बड़े-बड़े लोग हैं उद्योग घराने के, हो सकता है उनकी 5-10 हज़ार करोड़ की कोई एडिशन हुई हो, हर साल असेसमेंट होता है, बहुत मोटा रिफंड फंसा हुआ हो, उन्होंने फ़ोन करा सर जी मेरा केस जल्दी करवा दो, उन्होंने कहा हाँ हाँ कोई बात नहीं, हम रेफरेंस दे देते हैं, रेफरेंस चला गया, केस हो गया। आम आदमी को ऑनलाइन एप्लीकेशन देनी पड़ेगी, आम आदमी को उसी धर्रे पे चलना पड़ेगा। वीआईपी और पीएमओ, मेरे ख्याल से ये वीआईपी शब्द जो लिखा है वो गलत है, पीएमओ शब्द भी गलत लिखा हुआ है। सीबीडीटी के पास एप्लीकेशन जाए या आपने विंडो ओपन कर दिया तो इनकम टैक्स ऑफिसर के पास एप्लीकेशन जाए ज़्यादा अच्छा है। ये वीआईपी क्या होता है, वीआईपी कल्चर तो खत्म हो चुका है इंडिया से, जहाँ तक मेरा ख्याल है, पर फिर भी इसमें लिखा हुआ तो मैंने लिख दिया, कोई इस पर कमेंट नहीं करेगा, जो है वो है, सीधी बात है। जहाँ पे डायरेक्शन मिली हो कोर्ट के द्वारा, यानी कोर्ट ने लिखा हो कि भाई जल्दी केस को कर दो, ये हो सकता है। सीनियर सिटीजन या सुपर सीनियर सिटीजन का कोई केस हो तो, यानी कि केस तो लगेगा, सीनियर सिटीजन हो सुपर सीनियर सिटीजन हो, 80 साल का आदमी का भी केस तो लगाएंगे हम, हाँ हम जल्दी सुनवाई की रिक्वेस्ट दे दो, वो भी रिक्वेस्ट दे दो।
ये यहाँ ये भी लिख सकते थे कि जहाँ पर सीनियर एक करोड़ लिखा है ना, यहाँ लिख देते कि साठ साल से ऊपर वाले जितने भी केस हैं उनका केस खुद ही ऑटोमेटिक जल्दी ले लीजिए ना। उसमें भी लिख रहे हैं कि रिक्वेस्ट करें। भैया इतना बुजुर्ग आदमी अपने सर्वाइविंग के लिए जी रहा है, कैसे रिक्वेस्ट करेगा? ऑब्जेक्शन है मेरे को, बहुत चीज़ से ऑब्जेक्शन होती है। मुझे डर लगता है कई बार मुझे इनकम टैक्स वाले या फाइनेंस मिनिस्टर उठा के ना ले जाएं, मैं इतना कुछ बोल देता हूँ यहाँ पे, कोई नहीं बोलूँगा मैं तो। कोई भी जेन्युइन हार्डशिप है, मैं तो कहूँगा कि अगर एक हज़ार केसेस हैं तो एक हज़ार केसेस में से नौ सौ निन्यानवे केसेस जो है ना वो जेन्युइन हार्डशिप हैं, फालतू की एडिशन कर रखी हैं, पूरा पूरा बैंक ऐड कर देते हैं, पूरी पूरी प्रॉपर्टी की सेल वैल्यू ऐड कर देते हैं। चलिए कोई नहीं, इस वजह से क्या हुआ, मीटिंगें हुई और ये डायरेक्शन दी गई कि भैया डेली बेसिस पे तीन तीन ऑर्डर पास करे जाएं, तीन तीन ऑर्डर। सोचो, यानी कि एक दिन के अंदर तीन ऑर्डर पढ़ने भी हैं, मतलब सबमिशन पढ़ना भी, सीआईटी कमिश्नर्स अपील को, ज्वाइंट कमिश्नर्स को, अपील्स को पढ़ के ऑर्डर ड्राफ्ट भी करना है, सारी अटैचमेंट देखनी भी है, सब कुछ करके पास करना है, जो कि इम्पॉसिबल है दोस्तों। अगर मैं खुद सुबह शाम काम भी करता हूँ, अपने पूरी टीम भी लगा दूँ, मैं एक सीआईटी अपील ऑर्डर नहीं बना सकता। मैं सही बताऊँ आपको, कुछ भी कर लूँ मैं, सबमिशन होता है, देखना पड़ता है, पढ़ना पड़ता है, ग्राउंड देखने पड़ते हैं। अब होगा क्या बताता हूँ वो भी, लेकिन ये समझ लीजिए कम्युनिकेशन विंडो ओपन हो गई CIT Appeal में जो आया है मेल, इसका मतलब क्या है? जब आपका असेसमेंट ऑर्डर पास हो जाता है 147 में, 148 में या 143 3 में, है ना, ऑर्डर पास जब हो जाता है तब आप फॉर्म 35 के अपील फाइल कर देते हो। अपील फाइल होने के बाद जनरली पिछले सालों में एक एक साल दो दो साल के अंदर विंडो अनेबल होती थी, CIT Appeal की हियरिंग आती थी। अब दो दिन में आ रही है, उसके रीजन बता चुका हूँ मैं दो दिन में क्यों आ रही है। विंडो ओपन हो जाती है, इसका मतलब क्या है, आप एक तो अर्ली हियरिंग की एप्लीकेशन डाल सकते हो, यानी कि आप लिख सकते हो कि मेरे पे डिमांड का प्रेशर आ रहा है, ऐसी ऐसी प्रॉब्लम्स है, मेरा केस बहुत डिजर्विंग है, अर्ली हियरिंग लगा रहा हूँ, साथ में सबमिशन भी देना है। इसका मतलब है आपकी विंडो ओपन हो गई है जो CIT Appeal को अलॉट हुई है, CIT Appeal जो आपका केस करेगा उसके बाद भी विंडो ओपन हो गई है। आप अपना पूरा सबमिशन फैक्ट के साथ, डॉक्यूमेंट के साथ अपलोड कर सकते हो, साथ में अर्ली हियरिंग की एप्लीकेशन कर सकते हो। CIT Appeal तो खुश हो जाएगा, कहेगा वाह यार बिना डेट के आ गया है, उसके पास फाइल पहुंच जाएगी, मैसेज भी पहुंच जाएगा और वो आपका केस प्रायोरिटी पे ले भी लेगा। तो इसका मतलब फिर ये है, पहले क्या होता था, सीधा नोटिस आता था सेक्शन 250 का। अब मैं परेशान हूँ, मेरे पास कोई विंडो ही नहीं है बात करने के लिए CIT Appeal से, परेशान होते थे, अर्ली हियरिंग लगानी है, स्टे ऑफ डिमांड के लिए कुछ डालना है, जल्दी केस कराना है, मेरा सबमिशन तैयार है, मैं सबमिशन देना चाहता हूँ ना, नोटिस आने पे होता था पहले। अब सीबीडी को ये बात समझ में आई कि हाँ ये गलती है, एक विंडो तो होनी चाहिए कम्युनिकेशन के लिए, बातचीत के लिए, इसलिए इसका नाम लिखा हुआ है communication window with CIT appeal enable, enable कर दिया गया है। समझ में आ गया आपको, सबमिशन देना है।
इंपॉर्टेंट पॉइंट, एडजॉर्नमेंट नहीं मिल रही है इस समय। CIT appeal, joint commissioner appeals के ऊपर प्रेशर है डिस्पोज ऑफ करने का। मैं कई केसों में एडजॉर्नमेंट डाल चुका, मैं हैरान था। आज मैंने appeal फाइल करी शनिवार को, सोमवार को विंडो इनेबल हो गई है, अगले दिन हियरिंग का नोटिस आ गया। मैंने कहा अरे भाई अभी तो मैंने तैयारी भी नहीं करी। मैंने एडजॉर्नमेंट डाली दो महीने की, मुझे पंद्रह दिन की एडजॉर्नमेंट मिली। मैंने कहा यार ऐसे कैसे हो सकता है यार, CIT appeal में ऐसा कैसे हो सकता है, मैं इतने सालों से करा रहा हूँ। मैंने इसके बारे में फिर रिसर्च करी, रिसर्च करी तो फैक्ट समझ में आए कि भैया डिस्पोज ऑफ करनी है, चार सौ, चार सौ, पाँच सौ, पाँच सौ, छः सौ अपीलें टारगेट दिया गया है, बहुत ध्यान रखना है इस चीज़ का। पर डे तीन CIT appeal के ऑर्डर करने हैं, बता रहा हूँ मैं आपको, ये कन्फर्म है, नहीं कर सकता कोई भी। नुकसान क्या होगा, सरकार ने डायरेक्शन तो दे दी है, नुकसान क्या होगा आपके अब जो असेसमेंट होने वाली है CIT appeal level पे, जो ऑर्डर पास होने वाला है, वो मुझे लगता है क्वालिटी ऑर्डर नहीं हो पाएंगे। अब जब मुझे कोई बोल दे कि मुझे काम खत्म करना है, मान लीजिए एक घंटे में पाँच रोटी बनती हैं, आप बोल दो पत्नी को कि भैया तेरे को पचास रोटी बनानी है, तो उसमें क्या होगा, ना तो आटा ठीक से गूंदेगा, ना ही रोटी गोल बनेगी, ना ही पूरी सिकी भी मिलेगी। खाना तो खाओ और मोटी मोटी रोटी बनेगी, इतनी मोटी, जहाँ इतनी पतली बनती है ना, इतनी मोटी रोटी बनेगी कि भाई एक रोटी खा ले पेट भर ले, क्योंकि टारगेट तो यही है और टारगेट करना भी पूरा है। उसके अंदर सैटरडे भी हैं, संडे भी हैं, है ना, और बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं, मीटिंगें भी करनी पड़ती हैं लोगों को, तो ये दिक्कत तो है। लेकिन ऑर्डर दे दिया गया है, ख़त्म करना है, तो नोटिस आ रहे हैं धड़ल्ले से, एडजॉर्नमेंट भी नहीं मिल रही। एक इंपॉर्टेंट चीज़ जिसके लिए मैंने आपको बताना चाह रहा हूँ, एक या दो पेज की समरी जरूर बना दीजिए। जब मैं सबमिशन बनाता हूँ वो सौ डेढ़ सौ पेज का बनता है। अब मुझे ऐसा महसूस होता है कि जब टाइम कम है CIT appeal के पास भी या जेसी appeal के पास भी, तो हमें शुरुआत में ही एक दो पेज की पूरे केस की समरी बना देनी चाहिए, जिसके अंदर असेसी की एज, क्वालिफिकेशन, आईटीआर, एओ ने क्या एडिशन करा है, एडिशन के लिए आपने क्या क्या डाला है और केस क्या क्या डाले हैं। एक या दो पेज से ज़्यादा ना हो, ताकि जब CIT appeal खोले फाइल को और एक दो पेज पढ़े उसको पूरे केस का ओवरव्यू मिल जाए। अटैचमेंट से ज़्यादा अपने समरी में ही जो आप सबमिशन बनाए उसमें ही स्क्रीनशॉट लगा दीजिए। जैसे रजिस्ट्री है, कोई प्रॉपर्टी का मामला है कि प्रॉपर्टी खरीदी, पेमेंट कैसे करी, आप प्रॉपर्टी के एक दो पेज लगा दीजिए सबमिशन में ही, ताकि जब वो सबमिशन पढ़े तो उसे अटैचमेंट खोलने की जरूरत ना पड़े। CIT appeal को हेल्प होगी, वो हो सकता है वो आपका ऑर्डर पॉजिटिव वे में करे। दो पेज की समरी का जरूर ध्यान रखें। अनेबल वीडियो मैंने आपको बता दिया है, बाकी वीडियो भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है प्लेलिस्ट में। इन वीडियो की हेल्प से आप अपनी प्रैक्टिस फाइनेंस की बढ़ा सकते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। कोई क्वेरी हो वो भी मेरे से पूछ लीजिएगा। टॉपिक पे चाहते हैं वीडियो बनाऊं वो भी लिख दीजिएगा। और फर्स्ट टाइम आ रहे हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दोस्तों, ये इंडिया का इकलौता प्रैक्टिकल चैनल है जो आपको साइट नॉलेज देता है। और एक बात मैं और जानना चाहता हूँ, कितने चार्टर्ड अकाउंटेंट या एडवोकेट टैक्स प्रैक्टिस वाले हैं जो मेरे यूट्यूब चैनल से जुड़े हुए हैं, क्योंकि अब मैं चाहता हूँ कि मैं उन लोगों की प्रैक्टिस बढ़ाऊँ, उन लोगों का बिजनेस भी बढ़ाऊँ यहाँ पे नॉलेज देके। तो आप अपना नाम और अपना स्टेट जरूर लिख दें, स्पेशली चार्टर्ड अकाउंटेंट या जो भी कंसल्टेंट है, एडवोकेट है जो काम करते हैं वो।
अगर मुझे पता चलेगा कि लार्ज नंबर में लोग इंक्लूड हैं मेरे चैनल पर, तो मैं उनके प्रोफेशनल्स की भी वीडियो बहुत ज़्यादा डाला करूँगा। और वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों CIT Appeal की, लोगों को पता नहीं है, लोग एडजॉर्नमेंट लेने में लगे पड़े हैं, हो सकता है कि आपका CIT Appeal का ऑर्डर निगेटिव ना हो जाए। तो जितना हो सके इस वीडियो को जरूर शेयर करें ताकि लोगों को पता चल सके। इस बार मुझे भी बहुत दिक्कत आने वाली है, मैंने CIT Appeal तो बहुत सारी ले ली है, मुझे भी इस चीज़ का आइडिया नहीं था, लेकिन काम तो करना ही है, थोड़ा प्रेशर होगा, मेरे लिए भी बहुत दिक्कत है, मैं भी इसको मैनेज कर रहा हूँ। तो लोगों को शेयर करके बता दें कि किसी का नुकसान ना हो। जल्द मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।